आज जो आज जो इक्यासी विधानसभा हमारे अभी वर्तमान झारखंड में है, अगर बृहद झारखंड बनेगा तो कितना विधानसभा लगभग हम लोग को?
हम लोगों का कहना है
Public Action News जनता की आवाज में आज हम लोग एक नया मुद्दा तो नहीं है, बल्कि पुराना मुद्दा, उसी को अभी फिर से नया लड़ाई शुरुआत होने वाला है, जो कि बृहद झारखंड पे लड़ाई होगा। बृहद झारखंड पे क्या है क्या नहीं, इस हम लोग माननीय पूर्व विधायक Suriya singh Besra से बात करेंगे। काहे कि हम लोग को अभी वाला झारखंड में अभी वाला झारखंड में हम लोग का इक्यासी विधानसभा मिला है और आने वाला विधान ये मतलब बृहद झारखंड में ये कितना विधानसभा मिलेगा, इस पर हम लोग चर्चा करते हैं। अभी जो हम लोग को एक लगभग इक्यासी विधानसभा हमारे पास है। बृहद झारखंड हम लोग पहले तो क्यों बना क्यों बनाएंगे?
ऐसा बात है, झारखंड का नाम कहां से आया? इतिहास जब हम खंगालेंगे तो वहां से तथ्य मिलता है कि अकबरनामा में झारखंड लिखा हुआ है। उसके बाद जब देवघर कोई जाएगा तो बोलबम बोलता है, बाहर से पानी डाल दिया बोलबम, लेकिन अंदर जाके देखा है उसका नाम झारखंड बाबा, रो से नहीं है, झाड़, झारखंड। और ये झाड़ नहीं है, ये नाम भी बदलेंगे हम लोग, झाड़ होगा, झो में आकार अड़ो, रो नहीं है, झाड़ नहीं, झाड़, झाड़, झारखंड होगा।
मतलब झारखंड से झारखंड हो,
अभी एक्चुअली नाम प्रोनाउंसिएशन झारखंड है, ये झाड़ नहीं है। आज से 500 साल पहले मगध से पूरी पदयात्रा करके चैतन्य महाप्रभु पदयात्रा करके जा रहे थे, उसमें श्लोक लिखा है और वो श्लोक चैतन्य महाप्रभु, महाप्रभु चैतन्य बहुत बड़ा इतिहास है, आध्यात्मिक धार्मिक, उसमें लिखा है अयो पात्रे पयो पानम साल पात्रे भोजनम खेजूर पात्रे शयनम च झारखंडे विधेयते। तो वो जो वो कहां उल्लेख है? रामचरित मानस में उल्लेख है। रामचरित मानस किसने लिखा? तुलसीदास ने लिखा रामायण। तो तुलसीदास रचित रामायण में चैतन्य महाप्रभु 500 साल पहले बोला, मतलब ये जगह इतिहास बोलता है पांच हजार छह हजार साल पहले है। तो ये बृहद झारखंड किसी का मानचित्र, ये रेखा लक्ष्मण रेखा खींचा नहीं है। भौगोलिक रूप से कहा गया है बिहार पहले ये था साउथ वेस्ट फ्रंटियर एजेंसी था। 1905 में, देखिए इतिहास के बात बोल रहा हूं, 1905 में बंगाल बना, 1912 में बिहार बना और 1936 में उड़ीसा बना। उसके बाद झारखंड कहां चला गया? इसलिए कृत्तिवास कर्मकार गान गा के बोलता है कि बंगाले যদি নাই বাঙালি আর উড়িষ্যায় যদি নাই উড়িয়া আর বিহারে যদি নাই বিহারি, তাহলে আমরা কি উপরলে টপকিলি? तो ये झारखंड कहां चला गया? तो 1905 में तो बंगाली के लिए बंगाल बन गया, बांग्ला भाषा बंगाली। 1912 में तो बिहारी के लिए बिहार बन गया और 36 में उड़िया भाषा उड़ी उड़ीसा बनी। झारखंड कहां विलीन हो गया? झारखंड वही ही अच्छे, उसी का नाम झारखंड है। कहां है?
तो बिहार का छोटनागपुर संताल परगना झारखंड मानचित्र है, और उड़ीसा का मयूरभंज, केंदुझर, संबलपुर, सुंदरगढ़, ये यहाँ पे कुर्मी मिलेगा, यहाँ कुम्हार, कमार, तांती, तिली, संताल हो मुंडा यही मिलेगा। और बंगाल में कहाँ मिलेगा? मेदिनीपुर, बांकुड़ा, पुरुलिया मिलेगा। तो बिहार का, बंगाल का, उड़ीसा का, छत्तीसगढ़ का ये जो मध्यवर्ती इलाका है, इसी जगह में सरहुल है, कर्मा पूजा है, टुसु पर्व है, और यहाँ का संस्कृति, सामूहिक जिंदगी एक ही तरह का, एक ही गांव का तरफ में कहीं भिन्न नहीं है। कुम्हार है, कमार है, तांती है, तेली है, ये तमाम एक गांव में बसा हुआ है। इसी का नाम झारखंडी है। तो ये, ये बना नहीं है, ये जो बना है बिहार से अलग बना है। अरे ये झारखंड नहीं है, झारखंड है र मतलब कि जो बिहार से अलग बना है, ये यहाँ बिहार का संस्कार संस्कृति विद्यमान है, जिसको हम लोग बोलते हैं बिहारी कार्य संस्कृति, है ना। लूटना है, लूट और झूठ। बोलता था कि बिहार, बिहार में भ्रष्टाचार की गंगा बहती है, वर्तमान झारखंड में भ्रष्टाचार का हवा बहेला। हवा बहेला माना कहा? ये भोजपुरी को लागू कर दिया धनबाद में, ये मगही भाषा को लागू कर दिया बोकारो में, और यहाँ भोजपुरी लागू कर रहे हो और भोजपुरी मगही भाषा बिहार में मान्यता नहीं। तो आदिवासी लोगों को नहीं, नहीं नजर आ रहा, जो लोग तथाकथित पुतला जला रहे हैं हम लोगों का, उनको पता नहीं है कि आज खतियानी और भाषा का आंदोलन, अगर मैं नाम लेता हूं इसलिए गर्व के साथ कि अगर हजारों नौजवान कुर्मी लड़का लोग धनबाद बोकारो में Jairam mahato का आवाज निकला और एक ही आवाज से जो है लाखों लोग जमा हुआ, उस आंदोलन के दबाव में धनबाद बोकारो से भोजपुरी मगही भाषा को हटना पड़ा सरकार को। और 32 बोल रहा है जो आधा अधूरा बनाया है, विधानसभा से विशेष सत्र में पारित कर दिया। हम लोग चाहते हैं 64 को भी जोड़ो है 32 के साथ, उसके पहले भी और बाद में जिला के अंतिम सर्वे का सेटलमेंट को जोड़ो, ये तो अलग बात, आधा अधूरा है। बृहद झारखंड का मतलब है उसके बिना सपना साकार नहीं हो सकता है। जैसे बंगाल, बंगाल पर्टिकुलरली एक सीमा है जहां उनकी बंगाली संस्कृति, भाषा, साहित्य है, सीमाबद्ध है, वैसे ही ये आधा अधूरा झारखंड बना है। बिहार से छोटनागपुर संथाल परगना अलग हुआ झारखंड, संपूर्ण झारखंड जहां है, जब तक कि ये जो है ना आदिवासी, मूलवासी, कुर्मी है, कमार कुमार, उनको शामिल नहीं करते हैं छत्तीसगढ़ का। छत्तीसगढ़ बन गया, दो जिला उधर शामिल कर दिया, उड़ीसा से अभी भी 4 जिले रह गया है। तो ये जब शामिल होगा, ये लड़ाई ना तो झारखंड मुक्ति मोर्चा के बैनर से हो रहा है, ना तो बीजेपी का भी झारखंड आंदोलन, बीजेपी फकट में स-, सरकार बना दिया, वनांचल नाम दे रहा था, कभी भी वनांचल आंदोलन नहीं हुआ, कभी भी बीजेपी आंदोलन नहीं किया, कभी भी कांग्रेस पार्टी झारखंड आंदोलन नहीं किया।
झारखंड आंदोलन 1915 से शुरू हुआ। शैलेंद्र महतो के समर गाथा इतिहास में लिपिबद्ध है कि छोटनागपुर उन्नति समाज 1915 में बना और उन लोग साइमन कमीशन 1928 में जब रांची आया तो साइमन कमीशन के सामने में छोटनागपुर उन लोग बोल दिया अलग राज्य दे दीजिए, वो था। उसके बाद आदिवासी महासभा बनता है 1938 में, 1950 में मरांगम के जयपाल सिंह झारखंड पार्टी बनाता है। उन्नीस सौ नाइनटीन फिफ्टी टू में झारखंड पार्टी से मुर्गा छाप में चुनाव लड़ा, बत्तीस तो झारखंड पार्टी मुर्गा छाप एमएलए बिहार विधानसभा में आया और आठ दस गो बिहार बंगाल उड़ीसा जीता। तो ये जो संपूर्ण झारखंड, ये ना तो शिबू सोरेन बोलता है, ना तो हेमंत सोरेन बोलता है, ना चंपाई सोरेन, ना तो झारखंड मुक्ति मोर्चा, कोनो पार्टी नहीं। तो आज हम लोग फिर से झारखंड अलग राज्य निर्माताओं में से हम लोग हैं। एमएलए एमपी बनना छोटा चीज है, लेकिन आंदोलनकारी, नेतृत्वकारी, व्यक्तित्व, नेतृत्व, अस्तित्व, ये बड़ी बात है। हम लोग ये फिर से बृहद झारखंड बोलते हैं कि बिना बंगाल उड़ीसा का ये जो आधा अधूरा बिना जोड़े बृहद झारखंड नहीं हो सकता है। और कुर्मी, कुमार, कमार, तती, तिली, सोड़ी, इनको बिना शामिल किए बेहतर झारखंड नहीं बन सकता। इसलिए हमारे
आज आज जो इक्यासी विधानसभा हमारे अभी वर्तमान झारखंड में है, अगर बृहद झारखंड बनेगा तो कितना विधानसभा लगभग हम लोग को?
हम लोगों का कहना है कि वर्तमान में भी अगर बनेगा उसका डबल हो जाएगा। 82 का क्या हो जाएगा, उसका डबल कर दीजिए आप। 82 का कितना होगा, 100 कितना, 26 कितना हो रहा है, आठ दूने है बासठ, तो बासठ हो रहा है, तो बासठ हो रहा है।
सोलह एक सौ बासठ।
अगर बासठ होगा, देख लीजिए सबसे बड़ा आदिवासी लोग जो पुतला जला रहा है उनको थोड़ा ना समझी है, उनको समझना होगा तथ्य। हम लोग चाहते हैं शैलेंद्र महतो एक कुर्मी, कुर्मी लीडर, कुर्मी लीडर नहीं, ये झारखंड लीडर है, ये उसका जाति समझ कुर्मी है। Suriya singh Besra लोग माहली माहली बोलता है, मैं माहली लीडर नहीं हूं, मेरा जाति माहली है और हम लोग जाति पाति का कभी नहीं बात किया।
हम लोग झारखंड के लिए शुरुआत हम लोग वहीं से लड़ा है। नहीं।
हम लोग झारखंडी लीडर आया और कभी भी ये महतो है, कुर्मी है, माली है, संता है। अभी जो बोलता है Suriya singh Besra माली है, माली है, माली है, और मैं कुर्मी बोलता है, कुर्मी का लीडर है, एक कुर्मी समाज में जन्म हुआ है, उसका जाति की पहचान कुर्मी है, मेरा जाति पहचान माली है। लेकिन माली, संथाल, मुंडा, मंडल, सोड़ी, कमार, कुमार, हाड़ी, घासी ये बोल के किसको, ये, ये कभी झारखंड में नहीं था।
फिर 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 आपके पास आएंगे। आ, अभी हम सवाल करेंगे पूर्व संसद माननीय शैलेंद्र महतो जी से। आ, अभी जो हम लोग बात कर रहे हैं कि ये बृहद झारखंड को लेके, बृहद झारखंड को लेके लड़ाई आप लोग अभी झारखंडी नेता कौन कौन से आप लोग आगे आ रहे हैं और ये लड़ाई आप लोग कब से स्टार्ट करेंगे और धरातल पे आप लोग कब से लड़ेंगे?
देखो, मैं इसकी थोड़ा भूमिका में जाऊंगा। जयपाल सिंह मरंग के, जिसको हम लोग, जिन्होंने झारखंड अलग राज्य का नक्शा खींचा और उन्होंने उन्नीस सौ चौवन।
जो राज्य पुनर्गठन आयोग को एक बत्तीस एमएलए हुआ करते थे उस समय या चौंतीस था, एक मेमोरेंडम दिया गया जिसमें हमारा झारखंड का मतलब छोटा नागपुर छोटा नागपुर के साथ साथ जिसमें सुरगुजा रायगढ़, छोटा नागपुर राजा के अधीन में सुरगुजा रायगढ़ जो अब छत्तीसगढ़ में है, और वो उधर आपका सुंदरगढ़, क्योंझर, मयूरभंज, संबलपुर, नहीं संबलपुर उसमें शामिल नहीं था छोटा नागपुर राजा के अधीन में। और ये उसके साथ साथ उसके नक्शा में हमारा पुरुलिया तो छप्पन में चला गया बंगाल में, लेकिन उसमें मेदिनीपुर भी है, बांकुड़ा भी है। तो ये बृहत झारखंड का एक नक्शा है। और ये राज्य पुनर्गठन आयोग को जयपाल सिंह ने उन्नीस सौ चौवन में दिया है। और मैं <clears throat> बताना चाहता हूँ कि मेरी जब किताब झारखंड की समरगाथा निकली, जब प्रकाशित होने वाली थी, तो झारखंड की समरगाथा किताब के प्रस्तावना में हमारे इस राज्य का प्रकांड विद्वान, शिक्षाविद जिसको कहते हैं, डॉक्टर डॉक्टर मुंडा को इंडिजिनस पीपुल के नाम पर पूरे दुनिया में विख्यात है, उन्होंने लिखा कि झारखंड प्रस्तावना में लिखा है कि हम लोगों को सिर्फ अभी बिहार में जो छोटा नागपुर संथाल परगना मिला, उसको बोला कि अभी हम लोग को आधा अधूरा झारखंड मिला है, अभी पूर्ण झारखंड नहीं मिला है, उसके लिए हम लोग को लड़ना चाहिए। ये बात आ, हमारे हमने हम लोग भी लिखे हैं, हम लोग भी जानते हैं। और हम लोग सिर्फ इस अभी जो वर्तमान झारखंड है राज्य जो बिहार से, सिर्फ हम लोग यही आंदोलन नहीं किया, हम लोग झारग्राम गया, मेदिनीपुर गया, पुरुलिया गया, मयूरभंज गया, क्योंझर गया। ये तो मयूरभंज वाला जे ये क्या कहते हैं बारीपदा जेल में भी बंद था, है ना।
बारीपदा जेल में बंद थे।
और हम लोग उस समय शिबू सोरेन आया करते थे, हम लोग जाते थे कितना बार हम लोग का बहरागोड़ा वाला जो गेट है ना, जहाँ स्वर्ण रेखा नदी, यहाँ से हम लोगों को उड़ीसा जाने नहीं दिया जाता था। कितना बार यहाँ रायरंगपुर में हम लोगों को जब मीटिंग करने जाते थे तो उड़ीसा पुलिस हम लोग को सर्किट हाउस में घेर के बोलता था कि अभी आप लोग यहीं रहिए, नजरबंद।
नजरबंद।
और छह बजे शाम को हम लोग को फिर छोड़ दिया जाता था, जाइए आप लोग उधर मीटिंग खत्म, आप लोग भी जाइए अपना अपना घर। तो ये होता था। तो इसलिए आज हम लोग चाहते हैं चाहते हैं कि हम लोग जो बेटर झारखंड कैसे बनेगा, तो बेटर झारखंड में सिर्फ यहाँ पर संथाल मुंडा हो उरांव से बेटर झारखंड नहीं बनेगा।
जाइए।
यहाँ वो संस्कृति में और उस सीमा में जो लोग भी वास करते हैं और वो संस्कृति में पलने वाले लोग हैं, जिसको हम शामिल नहीं करेंगे तो वो खुशहाली हमको नहीं मिलेगा। अब हमारा रिगल मैदान में टूसू का मेला होता है। टूसू का मेला जिस दिन होता है तो देखोगे वहाँ जितना झारखंडी लोग, हम लोग कोई कानून व्यवस्था नहीं रहता है। जैसे दूसरा लोगों का जो पर्व होता है ना, उस पर्व में देखोगे सरकार के द्वारा पूरा पुलिस फौज है, कानून व्यवस्था के नाम पर देखोगे जिधर पुलिस उधर। लेकिन रिगल मैदान जो है एकदम <clears throat> उधर मयूरभंज से भी आ रहा है लोग, इधर पुरुलिया से भी आदमी आ रहा है। क्यों आ रहा है भाई? हम उस कल्चर में रहते हैं, उस झारखंडी संस्कृति में रहते हैं। वहां पर संथाल भी है, मुंडा भी है। यहाँ खूंटी तरफ से बड़ा बड़ा चौड़ल टुसु है, मयूरभंज से आता है, वहां संथाल लोग नाचता है एकदम, क्या कहते हैं वो लड़की बन करके हैं। और तो ये मिलन तो कब होगा हमारा? जब तक झारखंड में कुर्मी मंडल, यहाँ का <clears throat> हमारा घासी समाज, पान समाज और कुम्हार समाज, लो, कमार जिसको लोहार बोलते हैं, हैं लो उसको लोहरा बोलते हो आदिवासी और लोहार बोलो तो नॉन आदिवासी हो गया।
कमहार कुम्हार घासी समाज, कमार कुम्हार कमार, हम्म।
तो अब बताओ ये भी तो गजब चीज है ना। तो इसको तो सरकार में जो बैठे हुए लोग हैं उन लोगों को सुधारना चाहिए, लेकिन नहीं सुधारता है लोग, जानकारी नहीं है। तो इसीलिए हम लोग बोल रहे हैं कि आज ये जो ग्रेटर झारखंड बेटर झारखंड कैसे होगा, ये हम लोगों को एक ट्राइबल स्टेट के रूप में इसको जब तक हम लोग स्थापित नहीं करेंगे तब तक कुछ नहीं होगा। क्योंकि किसी भी <clears throat> ट्रेन को चलाने के लिए, ट्रेन को जब हम चलाते हैं तो पटरी बिछाते हैं, उसमें मालगाड़ी भी है, पैसेंजर गाड़ी भी है, एक्सप्रेस गाड़ी भी है, तमाम तरह के गाड़ियां चलती है। उसी तरह हमारा ट्राइबल स्टेट होना चाहिए। ये ट्राइबल स्टेट जो हमारा बृहत झारखंड है, जब तक उसको हम एक एक सूत्र में नहीं बांधेंगे तब तक हमारा ट्राइबल स्टेट नहीं बनेगा। आज हम लोगों को उस समय शासन करने वाले लोग हम लोग को अलग अलग स्टेट में बांट के रखा और हमारे ऊपर शासन स्थापित किया। बाहर से लोग आते गए, हमारी संस्कृति को चोट करते गया ये लोग, और हम लोगों को कोई अस्तित्व नहीं रखा। मतलब झारखंडी कोई चीज है ऐसा कहीं प्रमाणित होने नहीं दिया ये लोग। तो इसलिए आज हम लोग यही चाहते हैं कि ट्राइबल मुख्यमंत्री नहीं, मतलब बहुत स्पष्ट है। कहा कि जब 2000 से यहाँ पर ट्राइबल मुख्यमंत्री हुआ, ट्राइबल मुख्यमंत्री होने के बाद भी झारखंड के आदिवासियों का कोई फायदा नहीं हुआ और ना <clears throat> दूसरे जगह हुआ है। इसलिए ट्राइबल मुख्यमंत्री नहीं, ट्राइबल स्टेट बनना चाहिए। ट्राइबल स्टेट बनेगा तो अपने आप में कानून के मातहत वो सिक्स शेड्यूल के अनुसार ये राज चलेगा। वहाँ पर किसी का पैरवी और किसी का ये क्या कहते हैं उसको <clears throat> ये अनुशंसा नहीं चलने वाला है, वो अपने आप में चलेगा। और आज हमारा ट्राइबल मुख्यमंत्री से झारखंड का क्या किया, आज तक नया विधानसभा बना, वहां जयपाल सिंह मुंडा का एक स्टेचू नहीं लगा पाया, उसका नाम पर एक स्टेडियम रांची में था, उस स्टेडियम को आज वहां पर कोई मॉल बना दिया। ये वहां जाके देखो, आधा में मॉल बन गया और आधा में आजकल वो स्वेटर वगैरह वो नेपाली भाई लोग आता है, वही लोग बेचा बेची करता है, है ना?
अच्छा, एक सवाल रहेगा कि अभी जो बंगाल में कुछ राज्य हम लोग शामिल करेंगे, उड़ीसा में कुछ राज्य मतलब कुछ ये है जिलों को शामिल
जिलों को
हाँ।
करेंगे, है ना, उन जिलों जो अभी जो वो दूसरा ये मतलब उड़ीसा राज्य हो गया, बंगाल हो गया, फिर छत्तीसगढ़ भी आएगा, छत्तीसगढ़ में
हम्म। हम्म छत्तीसगढ़
दो जिला है।
कुछ वो लोग वो लोग ऑलरेडी जो है वो लोग को आप क्या बोलना चाह रहे हैं, क्या बताना चाहेंगे कि हमारे झारखंड में अगर शामिल हो जाएगा तो वो लोगों का क्या लाभ होगा, वो लोगों का क्या एक अच्छा बनेगा, वो लोगों को आप
दो जिला। अभी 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 हमारा झारखंड है, ये केंद्रित है, ये सेंटर हो गया, रांची हमारा हेडक्वार्टर है, है ना।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप जैसा एक स्टेट का जो सिस्टम है उस स्टेट में तो लोग भी आएगा ना, जब इधर शामिल हो जाएगा।
हाँ वही चीज है। अभी उड़ीसा में जो अभी उड़ीसा में जो मयूरभंज है वो भी आएगा, वो, वो, वो जिला को अभी जो हमारे झारखंड में आप शामिल करने जा रहे हैं, उस जिला के आप लोगों को क्या संदेश देना चाह रहे हैं कि वो लोग झारखंड में शामिल होने के लिए तुरंत मतलब हम हम आप लोगों का बात माने, यानी कि आप लोगों का लड़ाई में सपोर्ट करें, इसको लिए आवाज एक संदेश दीजिए बोल रहे हैं।
हाँ। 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 अरे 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 हमारा हमारा मांग वो लोग सब जानता है। मयूरभंज से सुदाम मारडी वहाँ एमपी था जेएमएम से, है ना, कई एमएलए बन चुका है। सुंदरगढ़ में हम लोग एक बार चौदह हजार वोट से एमपी का चुनाव हार गए थे। कम से कम पाँच छः एमएलए उड़ीसा का विधानसभा में वो लोग जाता है, तो उसको हम कैसे छोड़ सकते हैं? उन लोग तो झारखंड के ही नाम पर जाता है ना। और वहाँ उड़िया संस्कृति उन लोग के ऊपर हावी है, उन लोग को उड़िया भाषा भाषा सिखाया जाता है, तो उससे मुक्त करना पड़ेगा ना।
बिल्कुल बिल्कुल, वो लोग, वो लोग, वो लोग तैयार है,
आप जब एकदम तैयार है, वही वही संस्कृति है, वही भाषा है।
काहे नहीं, वही भाषा वही संस्कृति है जो जो यहाँ है।
अब वहाँ हो क्या बोलता है उड़ीसा में, ये जो मयूरभंज केवंझर में जो लोग हो लोग है, हो ये भाषा ना बोलता है, हैं?
बस वही वही लोगों को एक, एक आपकी तरफ से एक संदेश रहेगा, वही वही बोलना चाह रहे हैं।
नहीं, हम हम अभी ये 24 जिला झारखंड है, तो उसमें और जो जिला जुटेगा, हम लोग जब आंदोलन करते थे झारखंड में हमारा सत्रह जिला था, है ना, सत्रह से फिर चौबीस हो गया, हाँ, कभी सोलह जिला हुआ करता था, वो तो बनते बनते संत वही तो संथाल परगना हमारा अभी तीन जिला, पहले तो सिंहभूम जिला ये तीन जिला हो गया, अब संथाल परगना में छह जिला हो गया, रांची में खूंटी जिला अलग हो गया, उधर गुमला न सिमडेगा, उधर फिर आपका चतरा, रामगढ़, ये सब तो बढ़ते गया।
छह जिला हो गया, एक जिला था, एक एक जिला था, रामगढ़।
ठीक है,
तो उसी तरह वो जिला भी शामिल हो जाएगा।
बिल्कुल बिल्कुल।
हम लोग जैसे जो हैं वो भी वैसे ही रहेगा और सिक्स शेड्यूल हो जाएगा तो अपने आप में उसका भी जैसे एक स्टेट के तहत ना आएगा।
बिल्कुल बिल्कुल ठीक है। तो अभी हम लोग बात करेंगे कि आ, वो लोगों को तो शैलेंद्र दास जी बाहर जो दूसरा ये राज्य में जिला है वो लोगों को तो आमंत्रित कर रहे हैं कि वो लोग शोषण हो रहे हैं। अभी हमारे पूरे झारखंड के लोगों को आप एक अपने आपकी तरफ से एक संदेश रहना चाहिए कि आपको बृहद झारखंड में किस प्रकार का सहयोग करे कि ताकि हम लोग जल्द से जल्द इसको हम लोग पा सके, है ना, इस बृहद झारखंड जल्द से जल्द बने। इस पे आप एक बात।
झारखंड प्राकृतिक सौंदर्य से सुशोभित है, जहां वनों की मधुर संगीत है। सेन गे सुसुन काजी गे दुरंग, संताल लड़का महले उरंग। चलना ही नृत्य है, बोलना ही संगीत है, यही झारखंड की रीत है। तो ये कितना बढ़िया, एक ताल के में मादर धमसा छो नाच होगा, पता नाच होगा, सरहुल होगा, कर्मा होगा, यही तो हमारा सपना होगा। और यही सपनों को साकार करने के लिए बिरसा मुंडा फिर से जी उठेगा, सिद्धू कानू का हुल फिर जल उठेगा, और यहाँ का हो संताल मुंडा, आदिवासी मूलवासी, एक संस्कृति एक बोली में एक मादल के थाप से सब नाच उठेंगे। और यही तो बृहद झारखंड और यही तो हमारा बेहतर झारखंड, यही संदेश सबको देना चाहेंगे।
आ, सभी ने संदेश दिया कि आ, जो जिला शामिल नहीं है झारखंड में वो जिला के लिए भी संदेश है, और यहाँ के जो झारखंड के लोग हैं और इस बृहद झारखंड को पाने के लिए हम लोग को किस तरह से ये करना है, आंदोलन आगे बढ़ेगा। उम्मीद है कि आप लोग लगे रहेंगे। Public Action News जनता की आवाज में आप लोग सबसे पहले तो सब्सक्राइब करके रखे रहिएगा। इस वीडियो को सभी झारखंडी के पास पहुंचना चाहिए और साथ में जो उड़ीसा का जिला है उन सभी के पास पहुंचना चाहिए। शेयर जरूर कीजिए। पुनः Public Action News जनता की आवाज में आप सभी को जोहार, धन्यवाद।
Snow Music Studio.